Hello students, आज THEM दा 3rd lecture, Tractors and Heavy Earth Moving Machinery दा 3rd lecture है जिदे वेच असी study करांगे Main Assemblies of Tractor वी जड़ा असी Tractor यूज कर देयां, उधिया Main Assemblies किडियां किडियांने Main Assemblies दा मतलब किए, वी मतलब Tractor दे वेचे किडियां किडियां चीजा लगियांने किना किना चीजां तो मिलके एक Tractor बनेया है So एदे वेच जिडे पार्स असी पढ़ांगे, वो approximately सारे दुसी पहले पढ़े वेचे बट इक बार overview देना जरूरी है, वी तांजो तो उन्हों रिवाई सोजवे वे ट्रेक्टर दे वेचे किडियां किडियां चीजा लग दियाने The main assemblies of tractor is as follows उन्हों नने कली कली ट्रेक्टर दी असेंबली नूँ explain करके दस है वे ट्रेक्टर दे वेचे किडियां किडियां असेंबली से लग दियाने ते वो दा कम की की है सब तो पहले जिए अपके सेंबली दिगाले कर दे है ते वो ए जी इंजन इंजन जड़ा है वो एक ट्रेक्टर दा most important part है क्योंकि जडि पावर है साननों जडि ट्रेक्टर नू ज़रान वासते पावर मिलनी है वो इंजन तो मिलनी है इंजन ने पावर प्यादा गारके ट्रेक्टर दी मुमेंट दे लई पावर जडिये वो प्रोवाइड करनी है सो इंजन जो की जड़े ने ए ट्रेक्टर कैन है पत्रोल और डीजल इंजन फिटे इन इट किसे भी ट्रेक्टर दे वेच यहां ता पत्रोल इंजन होएगा यहां फिर क्यों होएगा यहां डीजल इंजन होएगा बट नाओएडेस आल दी ट्रेक्टर सार फिटिड विद दी डीजल इंजन बड खेन दे जड़े आजगाल ट्रेक्टर आँदे पेने न उनना दे वेचे mostly सारे आँदे वेचे डीजल इंजन आँदे पेने Petrol इंजन पहले स्टार्टिंग त्याने स्टार्टों एसगे बड हुन गी जपने उन जिनने भी ट्रेक्टर आँदे पेने उस सारे दे सारे डीजल इंजन वले आंदे पेने हर ट्रेक्टर दे वेच जड़े इंजन फेटे वो डीजल इंजन है इंजन प्रोवाइट्स दी सोर्स ओफ पावर टू ड्राइव दी ट्रेक्टर इंजन की करदा है एक तरह पावर सोर्स है ट्रैक्टर नू चलान दे लई जड़ी पावर चाही दीए ओ पावर सा नू कितो मिलनी है ओ पावर सा नू मिलनी है जी इंजन तो इंजन सा नोग पावर परवाइड करेगा ते उस पावर दे नालसी ट्रेक्टर नो मूव करा दी कोशिश करांगे या मूव करवान नहीं सो पहली एसेम्बली जड़ी सीगी सब तो मेन ओ सीगी इंजन इंजन दे वेच उनने की क्या वी अजकाल अपा डीजल इंजन यूज रगाएगा उस इंजन दा काम की होएगा पावर सोर्स मतलब पावर पैदा करना वहिकल दी मूवेट दे लगी जड़ी पावर पैदा होएगी वो इंजन रही होएगी फर्स्ट इस दी इंजन सेकिंड जी अपा गल कर देयां इंजन तो बाद आंदा जी कलच तुसी कलच बारे CBT दे वेच पड़े होएगा अभी कलच दा कम की ये कलच की कर दा सो एक बार फिर ओवर्वियू लेने या रिवाइस कर देयां कलच is fitted between engine and gearbox and is used to connect and disconnect the engine drive to the gearbox जीटा कलच है ओ किदे विचकार फिटे इंजन ते gearbox से विचकार ते कम की ये कलच की कर दा है जीडी engine तो पावर पैदा होके gearbox वाज जान दी भी है उन्नों connect करना ते disconnect करना कदो उन्नों connect करना है ते कदो नो disconnect करना है ओवसी आप control करते हैं with the help of clutch pedal clutch pedal दी help दे नलसी है control करते हैं वही कदो अपा engine वलो पैदा किती के power नो अगे gearbox दे विच पेजना है ते कदो अपा नहीं पेजना जिदो अपा brake लगानी है ओवसी power नो अगे नहीं पेजना जदो उसी gear change करना है ओवसी power नो अगे नहीं पेजना जदो उसी start करना है ओवसी power नो अगे नहीं पेजना उसो सारी यह चिज़ां control को न करते हैं clutch clutch दी मर्जी है clutch दी help दे नल अपा power नो connect यां disconnect करते हैं ते clutch fit किते हैं between the engine and gearbox engine and gearbox control किता जा सके अगे पेजना यां नहीं पेजना clutch दो बाद तीज़े नमबर तेंदाजी transmission transmission कहलो जहां जिन्हों अपा gearbox कहली है gearbox actually अपा एक चीज़े नो gearbox कहने है transmission किये transmission दे विच सारा कुछ आजना है मतलब पावर जिदो एक बार engine ने पैदा करती ओ फ्लाइवी कलचते पहुंच गी उस तो बाद टैरा तक पहुंच दे लई जो भी लग गा है gearbox लग गा है propeller shaft लग गी है differential लग गा है फिर ये एक्सल लग गे ने वो सारे दा सारा की बंजना है पूरा transmission बंजना है जिनने पावर नू एक जगा तो चाके दूजी जगा तक पंजाया वो बन गया transmission इसकार के अपा कला gearbox नू transmission नहीं कहा सकदे propeller shaft भी एक transmission दाई पहाटे differential भी एक transmission दाई पहाटे gearbox is fitted in the tractor to increase the driving torque so as to enable the tractor to pull more load जिड़ा gearbox fit किता जन्द है to increase the driving torque जड़ी driving torque है उनू कटा या जा सके gear change करके असी torque नू the speed नू कटा या सकदे ताँ जो tractor जड़ा है उच जारे तो ज़्यादा load नू खिच सके इस करके अपा gearbox जड़ा है उप्रवाइड करते है in the gearbox housing differential and reduction gears are also fitted gearbox the housing दे वेच differential and reduction gears जड़ी जड़े ने ओवी तित्ते जान्दे ने मतलब कि ये power नू जी आपा equally transmit कराना चानने है ओदे लिए उन्हाने differential प्रवाइड करता है differential की करता है the differential helps to take the differential helps the tractor to take turn without its inner wheel spilling while the reduction gear fitted further increase the driving torque to the wheel differential की करता है माल लो जरो ज्रों कोई turn आएगे ज्यदो भी अपाऊँ की turn आनने ह norm उन्हों अद्धा कुमांदे पेच रिस्पोंसिबल है सिरफ ते सिरफ डिफ्रेंशियल लगगा है ओ की करदा है ओ अंदर वाले वील नूं काट कुम बंदेगा वार वाले वील नूं जाधा कुम बंदेगा जदो वसी कोई टर्न लवांगे मतलब जड़ी पावर प्यादा कि ती इंजने ओ क्लच ते गेर बोक्स चो हो के जरो डिफ्रेंशियल वाल आई थ्रू प्रोपेलर शाफ्ट डिफ्रेंशियल ने एक ते इकुली ट्रांस्मीट किता बावर नूं दूज्जा उन्हें की किता डिफ्रेंशियल ने जरो टर्न वागर लेना सिगा ओ दो पावर क हो कित हैं पुलिफ्रेंशियल दिस्ट्रियूट करनी है उन्हुं कत्रोलोता सथ सो इस तरह दाप करता है काफी को вмण को और किसे केर दिफिए लागकर देजिए टर्यकол डिप willkommen काफी काफी इंपोर्टेंट है है वी अपकोंनू मन्के जद्स हैं विए हैवी पांट है त्रक्र सब्सक्राइब्न कंट्रोल कर दे त्रक जड़ी गिकर ग्र के गठा पुडपे प्रपेट स्पीडनू कंट्रोल कयए व डिचान News कियुका तो ज़िस आट नहीं के वी Cos esimerk का तॉट थे स्पीड Two wheels are fitted to the front axle and two rear wheels to the reduction gear shaft दो जड़े wheel ने ओ अग्गे फिट किते जानगे ट्रेक्टर दे विच दो जड़े ने ओ पिछे फिट किते जानगे Drive is transmitted through the real wheel जड़ी drive देती जाओगी ओ rear wheel नो देती जाओगी ज़ेदो भी अपा ट्रेक्टर नो power देनी है ओ rear wheel नो देनी है जड़े अपां transmission नो बेटर करना जानने है और सोरी, Traction नो बेटर करना जानने है Traction क्यों दा है Traction है एक तरह दी पकड़ जड़ी पकड़े उन्नू अपां जज़े मजबूत करना जानने है ते ओदे लेई जड़े टायर ने जिड़े आपा टायर पिछे यूज करांगे टायरां दे अपने ट्रैक्टर दे वेच उन्ना दिये जिड़े लग सोन गया ओ हाई होन गया लगस मतलब की होंदा है वी तुसी ट्रैक्टर दा टायर देख्या होएगा और जिड़े ट्रैट्स होंदे ना बड़े उच्छे वसी लग करने आ था ट्रैक्टर दे वेच रियर वीलने उन्ना दोते जड़े लग होंदी है हाई लग प्रवाइड किती जान दिये हाई लग प्रवाइड करन दा कारण कि है ता जो जो जी ट्रैक्शन है जो पकड़े ओ मिलबूद मने उसी देख्या होएगा जदो रेत व त्रेक्टर दा जिड़ा टायर है न उदे जड़े लग्स ने ट्रेड जड़े ने वह इस तरह डिजाइन किते गे यह जिदा मर्जी अपा मिट्टी चो पास करा दिए एनने स्किड नहीं करना है हाई लग्किओंग ट्रेक्टर ने साहा दिन क्येता चीदा घर खरना है खेता देफेजिए किते मिट्रफी रतीली है एक्सल फ्रन्ट एक्सल विच्चों की वैंट हैं फ्रंट एक्सल today फीट इट ट्रेक्टर ए दिंछ है थेट एफेश्चर एट फ्रंट एक्सल फिटेड इससेश इनकुलिग इसेदॉ आप तूब तो पता लगदा उven जीज फरण्ट उन्हों सी फरंट एक्सल कहें था है ट्रैक्टर थे फरंट वले पार्ट टे एक एक्सल आज़ किता जानद था जिरे नाल असी धोक्तम एक्सल लगाने अगे स्ट Caribbean का चया च्छिटे हसे आउट्ध पर स्ट contexts which रुज़ा प्रफ चयलाइब करते हैं ओसे जिड़ा आपना स्टेरियं इसनर शिट्पम है ओविजः फ्रंट अग्सल पर्राइब किता गया in बिज़ेंग करेंगे कर आए प्रोब करेंगे के Petra किते इन्रीं हंना सानि है एकसर दे प्रवाइड लगेगा एजरे श्टाब एकसर प्रवाइड किते हैं ते अथे लगन के अपने वीर्स फ्रंट वले सिक्स्ट नमबर ते जड़ाब टॉपिंग आंदा जी असेंबली आंदी जड़ी ट्रेक्टर दी छेमे नमबर ते ओ एजी स्टेरिंग शिस्टम लगेएं wat शिर्णग सिस्टम स्टेरिंग सिस्टम मांदा ट्रेक्टर में आंपने ठीर करना ओंन्नों लवाइड दे रहने है भी ऑवाँ ट्राइक्टर दे नियुँझ राइट या लेफ्त जिदरम जी ममस्टियर कर सके जडा può स्टीयर करना नियुर ट्रेक्टरनों नो नोग क सकते मैं यूशन सी में कर सकते का जाता है टैंक को ब pieds रहा जाया है well अपह घ्ल गर देया राइक टाइब ट्राइब ट्रैक्टर दें वेच वि एहीं चीजे है वि उदें वेच वी स्टेरिंग सिस्टम जिड़ा नहीं हुंदा और इस भी ब्रेक्स आज अल बोड़ जै जहनं थें करता ट्रेक्टर दे वेच ते स्टेरिंग सिस्टम की हो गया एक तरह दी में असेंबली बन गी ट्रेक्टर दी एथी ट्रॉइड करता। ब्रेक सिस्टम is provided in the tractor so as to enable the operator to stop the moving tractor when required. जदो भी moving tractor नू रोक करने देल करे ओधो सी ब्रेक सप्लाइ करके ट्रैक्र नू रोक सकीए ओधो दिली प्रॉइड करता नाने ब्रेक सिस्टम. ब्रेक सिस्टम तो बादो गल कर देजी इलेक्ट्रिकल सिस्टम दी इलेक्ट्रिकल जड़ी चीज है न ओज कल हर वहिकल दे वेच एक तरह दी प्रैमरी रिक्वाइर्मेंट बन गी है जदो दो ECU आगे ने लाइट्स, होरन, वाइपर एदा दिया चीज़ा जदो दी आगी है ओदो दी इलेक्ट्रिकल सिस्टम जड़ी न ओएक इंपोर्टेंट पार्ड बन गी है चाहे हो कार है, चाहे हो बस है चाहे हो ट्रक है, चाहे हो ट्रैक्टर है इलेक्ट्रिकल सिस्टम तो मिना हुन गुजारा नहीं रहा इस करके electrical system जड़ा है ओभी एक तरह ट्रेक्टर दी में असेम्बली है Electrical system provided in the tractor enables it to work in the night through the electricity produced by the Dynamo केंदे जे मलों आपट रात नो ट्रेक्टर तो काम लेना है जा दिने भी जे काम लेना है तो electrical system दी लोड पैनी ही पैनी है क्योंकि राती जी अपना मालों खेता जी काम करना हो देले लाइट चाहिए दिये लाइट जड़ी है ओक तो मिलेगी ट्रैक्टर नूँ जड़ा और इच डाइनमो लगदा है चलू ढाइनमो ते अज काल लगने बंद ओगे अज काल आल्टरनेटर लगने स्टाट ओगे ने तुसी एट रिपली दे बेच पड़ेया ह्योएगा विलाइटर दा की बेनिफिट है डाइनमो नालो so alternator जड़ा है alternator ज़ादा जड़ी electricity ओपर ड्यूस करता है इस करके अपा dynamo नालो alternator नो prefer करते है moreover engine is also started through self starter which draws its electric current from the battery केंदे इस्तो इलावा जी अपा tractor नो start करना है tractor नो start करने लिए जड़ा electric current चाहिदा है ओ electric current असी के थो लबांगे batteries तो बैटरी दे वे चिड़ा current store किता गया है उस्तो असी power दे के self देना ट्रेक्टर नो start कर सकते है so electrical system दा भी एक काफी जड़ा benefit है किसे भी वही कर दी आपा गल कर दे है tractor ची भी तो अनुदास तोना ने tractor चे self लगी है tractor दे बेच लाइट से लगी है लोका ने का ट्रेक्टर दे वेचे music system खाया है ठीके इवन एद्दा दे ट्रेक्टर वी आगे ने जिन्ना दे वेच ड्राइविंग जिस्ते बंदा ड्राइवर बैड़ते है अधि आले दुआले एक चेंबर बना आता हो ने एक कंपार्डमेंट बना आता एक कैबिन बना आता हो दे अंधर एस्टी लगे ने ठीके क्योंकि गर्मी दे वेच नहीं लोकी पसंद करते काम करना खेता दे वेच दपैर गर्मी देविच पिजाब या डिग्री साइस टे कि अधि आता हो दे लिए ऑदे अहने एस्टी बी प्रॉइड गर्ते ने कंप यंग ट्रेक्टर देवेच एसी वी लगगे वेने सो एसारेवी रिकवार्मेंट नू कोन बुरा करता है एलेक्रिकल सिस्टम जड़ा एलेक्रीकल सिस्टम लग ए ओदे नाल आहा ऐसारे जान दिए, hydraulic lift मतलब hydraulic power दे नाल चलन दे लई, hydraulic power दे नाल चलन वाली कोई चीज provide किती जान दिए, जड़ी की कर दिए implements नूँ up कर दिए implements नूँ down कर दिए, मालो कोई चीज ये, अपा तुसी देखते हो trolley है, एक trolley मिट्टी दिपार की आई, ठीक है आउ तुसी पड़िया सब्सक्राइचा लगाए चीज आई अपन दे नाल आगा, इपन देनागी ये, hydraulic lift की कार दिए, विदी ह CAPSCCL लाओ इड़ा तूसी ज़ी बढ़िया सब्सक्राइच प्त्ररेशा, चीज आई hydraulic आपन प्रेशर दे नाल काटब फोर्स दे ना ज़्टा वेट लिफ्ट कर सकते हैं ओ सारे दा सारा की ये हमाल की दा है ओ हैड्रॉलिक लिफ्ट थी सारे रिज़ानी हाइड्रॉलिक लिफ्ट जिडियो हर ट्रेक्टर दे वच प्रवाइड चिती जंदिये तहां जो किसे चीज़ नों अपपा उपर चख सकीए नीचे ले आना नीचे ले आ सकीए जा डेप्ट ते ड्राफ्ट कंट्रोल करना है ते ओ भी कर सकीए डेप्ट एप्ट एंड ड्राफ्ट कंट्रोल एक बड़ा इंपोर्टन टॉपिक है यह असी अग्य हाइड्रॉलिक सिस्टम दे वेचे पढ़ांगे जदो असी हाइड्रॉलिक सिस्टम स्टार्ट करांगे उदे वेच अपाएड़ेज पढ़ांगे भी depth and draft control की चीज है ठीके hydraulic lift भी अपा उदे study करांगे भी ट्रेक्टर दे वेच एक hydraulic lift लग दिये जड़ी किसे भी implement नूँ अप डाउन या ओधी depth नूँ control करना ली यूस किती ज़न दिये लास्ट पावर टेक ओफ लास्ट बट नोट दी लीस्ट पावर टेक ओफ पावर टेक ओफ जड़ी चीज है लिए पी टीओ शाफ्ट अपनु आम पाश चैने है पी टीओ पर वीजनी जब इन दी ट्रेक्टर तू ड्राइव स्टेशनरी और मूविंग इपलिमेंट्स केंदे ट्रेक्टर दे वेच एक एक ऐद्दा दी चीजे एक ऐद्दा दी शाफ्ट लगी है जिरे नाल असी न बार जिरे इंप्लीमेंटस ने, चाहे हो बूविंग ने, चाहे हो खड़े होए ने, चाहे हो मुव करदे पे नाल नाल, उन्हानों पावर ने पाँ, एस तरह दे कोई शाफ न है, हर ड्रेक्टर दे पिछे, एदा दी एक सप्लाइंट शाफ जड़ी न बा पीटियो शाफ्ट न ता इस्तेमाल करा गे उ गितना तुस्य यह डाइग्राम से देख सकते हो जिदा है ड्रिल ले आए ड्रिल नो पावर कितों मिल दी पीए एक ब्लैक कलर दी जड़ी रोड लगी ना ऐ ब्लैक अलरदी रोड एह जोडी सदा पीटियो शाफ्ट देना ये ड्रिल कुमेंगी, ड्रिल कुमगेंगी करेंगी, होल करना स्टार्ट कर देगी, जित्ते हैंनों होल करना चाहांगे, विद्धी हेल्प ओफ पीटियो शाफ्ट, ऐग पीटियो शाफ्ट है, पावर टेक ओफ, इस तो इलावा जी अपा गाले कर देया, असी एवी एक मशीन दीगाले कर देया, आज मूविंग मशीन है, खेती बाड़ी देवेच यूज कर देवेच यूज कर देवेच यूज कर दीबी नालना ट्रेक्टर दे, ऐस पावर, एपनों जड़ी पावर मिल दी भी है, ओ ऐसी यलो वली शाफ्ट तो मिल दी भी है, यलो वली शाफ्ट जे तुसी देखोगे, ट्रेक्टर दे पिछे, जिसे ड्राइवर सीट होरे नीचे जुड़ी होई है, ते ओ जुड़ी जुड़ी है, ओ थे पीटियो शाफ्ट इंस्टॉल हों दी है, यह पीटियो शाफ्ट इते लगी है, मतलब यह ज़ी मशीन है, यह मुझलान दे लई वी पीटियो पावर टेक ओफ दा इस्तेमाल जड़ा है, ओ कीता जा रहे है, फिर वी अपड़ पीटियो शाफ्ट एक वाट डेटेल चे बढ़ांगे, जिरो टोपीक स्टार्ट होएगा, पीटियो शाफ्ट दा, फिल हाल आज दे लेक्चर दे वेच, मेन सेम्बलीस ओफ ट्रेक्टर दे वेच, असी एनना ही पढ़ांगे, जिरे जसी दस नो सेम्बलीस जड़ियां ने, ओ स्टड़ी किती हैं, सोरी दस सेम्बलीस जड़ियां सी क्यों स्टड़ी किती हैं, जिरे जच इंजन आ गया, कलच आ गया, ट्रांस्मिशन आ गया, रियर एक्सल आ अफ्री फ्रंट एक्सल आ गया, वील्स आ गया, लिफ्ट आ गया, पावर टेक ओफ आगी, एद्धा दियां चीज जानू अपान, थोड़ा थोड़ा स्टड़ी किता है, उन डटेल दे वेच असी ओधो स्टड़ी करांगे, जिदो आ टॉपिक दी टर्न आएगी, सो आज दे लेक्चर दे वेच एन नाई, बाकिया सी नेक्स लेक्चर स्टड़ी करांगे, थेंक यू सो मच्च,